लेटेस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट कबरे सबसे पहले अगले दो दिनों में आगे बढ़ने के लिए स्थिती अनुकूल है अगले 24 घंटे में पश्चिम मंगाल के परवतिये इलाके सिक्किम, कौंकन और गोवा में तेज से अती तेज बारिश होने के आसार हैं अरुनाचल प्रदेश, असम, मेघाल, गुजरात, मद्य महराष्ट्र, मराट वाड़ा, 13 करनाटक और केरल के अलग-अलग हिस्सों में तेज बारिश होने का अनुमान है गांगिय पश्चिम मंगाल, ओडिशा, जारखंड, बिहार, हरियाना, चंडीगड, दिल्ली, पंजाब, मद्य प्रदेश, उतर चतीजगड, तर्टिय आंधर प्रदेश, तेलंगाना, रायलसीमा और तमिलनाडु में इस दोरान तेज हवा के साथ बारिश होने के आसार है इसके साथ ये उतर प्रदेश में धूल भरी आंधी या बारिश होने का अनुमान है। उतर प्रदेश के अधिकतर हिसों, पूर्वी राजस्थान, अरियाना, चंडीगड, दिल्ली, पंजाब, पश्चिम राजस्थान के कुछ स्थानों में गर्म हावा चल सकती है। तेलंगाना और केरल के अधिकतर हिसों में तथा अनुमा चल प्रदेश, असाम, मेघाल, पश्चिम मंगाल के परवतिये इलाके, सिक्किम और मद्य महराष्ट्र के कई हिसों में बारिश होई। नागालेंड, मनिपूर, मिजोरम, त्रिपुरा, बिहार, उत्तराखंड, जम्मु कश्मीर, मद्य प्रदेश, विदर्भोर अन्वान निकोबार द्वीप समू के कुछ हिस्सों में तथा गांगेय पश्चिम मंगाल, ओडिशा, जारखंड, उत्तरप्रदेश, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, चतीजगर, गुजरात, तर्टिय आंधर प्रदेश, तमिलनाडू, करनाटक और लक्षद वीप के अलग-अलग हिस्सों में बारिश हुई या फिर गरज के साथ छीटे पड़े, हरियाना, सावराष्ट्र, कच्च, रायलसीमा, बिहार, उत्तरप्रदेश, हरियाना, चंडिगड, दिल्ली, पूर्वी राजस्थान और पूर्वी मध्या प्रदेश में मौसम शुष्क रहा, जारखंड, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश, पंजाब, पस्चिम राजस्थान, गुजरात, बिहार, उत्तरप्रदेश, हरियाना, चंडिगड, दिल्ली, पूर्वी राजस्थान और पूर्वी मध्या प्रदेश में दिन का तापमान सामाने से बहुत अधिक उपर सोराष्ट और कच्छ के शेश हिस्सों में तापमान सामाने से उपर रहा, देश के मैदानी इलाके पश्चिम राजस्थान के चुरू में सबसे अधिक 47.11 डिग्री सेलसियस तापमान दर्ज किया गया